अक्सर हमारे आसपास होने वाली चीजें, हमारे साथ होने वाली बातें हमें यही इशारा करते हैं कि जो लोग किसी की परवाह नहीं करते, जिन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि सामने वाले को कैसा लगेगा कैसा नहीं, वो लोग ज्यादा खुश रहते हैं। हम सभी की लाइफ में ऐसा बहुत बार होता है दोस्तों, जब हम ये सोचना शुरू कर देते हैं कि अब कुछ भी हो जाए मैं किसी की परवाह नहीं करूंगा या नहीं करूंगी, मगर हमारे अंदर से आने वाली आवाजें, हमारे वो गुण जो हमारे अंदर बचपन से मौजूद हैं, वो कभी भी हमें ऐसा बनने ही नहीं देते कि हम किसी का दिल दुखाएं या हम ऐसे बन जाएं जिसे कोई फर्क पड़ता ही नहीं। वैसे तो यार हमारा किसी को भी इग्नोर करना इजी नहीं है, और खासकर उनको जिन्हें हम खुद से ज्यादा मानते हैं। मगर यार बहुत सी चीजों में careless होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर आप इन चीजों में बेपरवाह हो जाते हो तो वाकई आपकी फीलिंग बहुत रेयर हर्ट होती है और आपको खुश रहने का भी मौका मिलता है। जैसे किसी भी जगह पर सिर्फ आपका ही सबकी केयर करना, ये चीज आपको हमेशा ही हर्ट करती है। आप सोचो कि आप किसी के साथ हो या किसी ऑफिस में या किसी इंस्टीट्यूट में या कहीं भी ऐसे लोगों के साथ हो जो आपको कुछ ज्यादा नहीं समझते। आप उनसे बात कर रहे हो तब तक तो सब ठीक है, मगर आपका जरूरत से ज्यादा उनकी केयर करना या उन्हें रियलाइज करवाना कि आप उनकी कितनी परवाह करते हो, ये हो सकता है कि कभी-कभी उन्हें पसंद ना आए और वो आपको इग्नोर करना शुरू कर दें। क्योंकि हर इंसान की फितरत है, मुफ्त में मिलने वाली चीजों को वो कुछ ज्यादा ही नजरअंदाज करने लगता है। तो जब आप जरूरत से ज्यादा उन्हें ये जताना छोड़ दोगे कि आप उनकी कितनी केयर करते हो, तो उनके अंदर एक डर बना रहेगा कि वो आपको खो ना दें। और वहीं जब आप उनके मन में ये हद से ज्यादा बैठा दोगे कि आप उनकी कितनी परवाह करते हो, तो कोई भी आपको इग्नोर करने लगेगा ये सोचकर कि आप तो हमेशा उनके पास ही रहोगे। इसके बाद है, उनका इंतजार मत किया करो जिनके आने का आपके पास कोई सबूत नहीं है। कई बार हमारी उम्मीदें ही हमें सबसे ज्यादा हर्ट करती है, तकलीफें पहुंचाती है। तो जब आप किसी से ये उम्मीद लगाना छोड़ दोगे कि वो आपको खुश रखे या वो आपसे बात करे तभी आप खुश रहोगे, या कोई भी चीज आपकी लाइफ में होगी तभी आप खुश रहोगे, तो आप कभी भी खुश नहीं रह सकते। दोस्तों जब तक आपकी खुशियां किसी दूसरी चीज पर डिपेंड होती रहती है, आपका खुश होना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो खुद का ख्याल रखना सीखो। जो साथ रहना चाहता है अच्छी बात है, पर जो नहीं रहना चाहता तो फोर्स करने की जरूरत नहीं है। आपकी यही सोच आपको हर्ट होने से बचाती है। दोस्तों बेपरवाह लोगों में सबसे खास बात यह होती है कि उन्हें कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता कि लोग उनकी लाइफ में है या नहीं, या वो किसी चीज में सक्सेस हो रहे हैं या नहीं। वो अपनी खुशियों का कोई ना कोई रास्ता ढूंढते रहते हैं। मगर यार उनकी सबसे बुरी बात यह होती है कि वो careless रहते रहते हर एक चीज में बेपरवाह होना शुरू कर देते हैं। जैसे उनको हमेशा पसंद करने वाले लोगों को भी कभी कभी वो कुछ ना कुछ बोल देते हैं, अपनी केयर नहीं करते, पैसा उड़ाना शुरू कर देते हैं और कई बार तो उन पर ऐसी चीजें हावी हो जाती है जिससे उन्हें लगता है कि इस दुनिया में सिर्फ वही सही है, बाकी सब गलत। जबकि यार अभी तक मैंने आपको ये बताया कि careless कब कब बनना चाहिए। जैसे लोगों के नजरिए में careless बनना चाहिए कि वो आपके लिए क्या सोचते हैं क्या नहीं, आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए, या उम्मीदें लगाने से बचना चाहिए, या लोगों को प्लीज प्लीज करके उन्हें प्यार जताने से बचना चाहिए। पर अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि कौन सी चीजों में आपको careless बिल्कुल नहीं बनना चाहिए। इसमें सबसे पहले है पैसों की मैनेजमेंट में।
असल में यार पैसे हमारी बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं अपने वर्तमान को अच्छे से बिताने में, पर कई लोग जब किसी की भी परवाह करनी बंद कर देते हैं तो वो नशे वगैरह के चक्कर में पड़ जाते हैं या किसी ऐसी जगह पैसा उड़ाने लगते हैं जहां उनको ये पैसा नहीं उड़ाना चाहिए, जैसे जुए में या रोज बाहर का ही खाना या कोई भी चीज जो वो जरूरत की चीजों से हटकर कर रहे हैं। ये सभी चीजें यार आपको एक टाइम पर आकर बहुत ही ज्यादा दुख दे सकती है। आप लोगों को दिखाने के लिए कि आपके पास कितना पैसा है, शौक शौक में भले ही बहुत ज्यादा उड़ा दो, मगर बाद में आपको ये चीज दुख देगी कि आप चाहते तो वो पैसा जोड़ भी सकते थे। इसके बाद है careless बनते बनते कभी भी अपनी आदतों में रूड बिहेव करना या किसी से चिढ़ना शामिल मत करना। आपको मालूम होना चाहिए कि आपका एटीट्यूड हमेशा ही पॉजिटिव रहे। आप कभी भी उन लोगों को गलत नहीं बोलोगे जो आपके हित में हमेशा आवाज उठाते हैं। ये चीज आपको अपने में ही एक बहुत सही पर्सनैलिटी बनाने में मदद करेगी। आपके रिश्ते में कभी भी दूरी नहीं आएगी और ना ही लोग आपसे बात करने से कतराएंगे। इसके बाद है हेल्थ को कभी भी इग्नोर मत करना। आप लोगों की सोच को कितना भी इग्नोर करो या जिनसे आपकी बनती नहीं उनको कितना भी इग्नोर करो, मगर इनमें से किसी भी चीज का असर अपनी हेल्थ पर मत होने देना। अपनी हेल्थ के लिए हमेशा उत्सुक रहा करो। आपको पता होना चाहिए कि जैसे पैसा अभी आपकी मदद कर सकता है, उसी तरह हेल्थ आपकी जिंदगी भर मदद करेगी। और बाकी वर्ड्स को, अपनी सोच को जितना कंट्रोल में रखोगे उतना ज्यादा अच्छा होगा। बेपरवाह होते हुए कभी भी अपने वर्ड्स कंट्रोल से बाहर मत जाने देना। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आपको किसी चीज का घमंड है, या ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आपकी बातों से सिर्फ मैं मैं की ही आवाजें सुनाई दे। अपनी खुशियों के लिए काम करना बहुत जरूरी है, लेकिन selfish बनना या घमंडी बनना आपको कभी भी अंदरूनी खुशी नहीं दे सकता। दोस्तों मुझे उम्मीद है मेरी बातें आपको समझ आई होगी। इन बातों से आप अंदाजा लगा पाएंगे कि आपको किस तरह बनकर रहना है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो और comment करके मुझे बताओ ताकि मैं ऐसी ही अपडेट आपके लिए और भी लाता रहूं। इसके साथ ही इंस्टा पर मुझसे अभी जुड़ो। इंस्टा पर मैं काफी चीजें अपडेट करता रहता हूं जो मुझे उम्मीद है आपको जरूर पसंद आएगी। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो अभी के लिए बस इतना ही। मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।